Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था फॉरेस्ट गार्ड के 2019 के पेपर को, और उसमें से हमने इन्वायरमेंट साइंस और हिमाचल प्रदेश की जियोग्राफी को डिस्कस किया था। तो आज हम इसके नेक्स्ट पार्ट को डिस्कस करेंगे, जिसमें कि हम हिंदी सेक्शन को, इंग्लिश को और मैथमेटिक्स को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा सितार गिटार और तानपुरा के स्वरूप है? तो इसका ऑप्शन डी सही होगा, वायलिन। सेकंड क्वेश्चन है, Lucknow is situated on river dash. Lucknow dash नदी के किनारे बसा है। तो लखनऊ गोमती नदी के किनारे बसा है। इसका ऑप्शन सी सही होगा। जैसे कि लखनऊ की बात की जाए तो आप सभी को पता होगा उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। और उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश के जो वर्तमान के मुख्यमंत्री है उनका नाम योगी आदित्यनाथ है और उत्तर प्रदेश के गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। और उत्तर प्रदेश के राज्य का गठन हुआ था 24 जनवरी 1950 को। तो ये भी आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस भारतीय कबड्डी टीम के किस कप्तान को, जो कि हिमाचल प्रदेश से है, पद्मश्री से सम्मानित किया गया? तो इसका आंसर होगा अजय ठाकुर। अजय ठाकुर जो कि भारतीय कबड्डी टीम के कप्तान रह चुके हैं, उनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया, जो कि हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले से है। तो ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना किससे संबंधित है? तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की बात की जाए तो ये योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 मई 2016 को, कब की थी ये? 1 मई 2016 को बलिया जिले के, उत्तर प्रदेश के बलिया जिले से शुरू की गई। और प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत नागरिकों को मुफ्त गैस सिलेंडर कनेक्शन की सुविधा सरकार द्वारा प्रदान की जाती है। तो ये भी आपने याद रखना है। तो ये किससे संबंध रखती है? ये रखती है रसोई गैस से, कुकिंग गैस से। ऑप्शन डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, find out the odd man out. मतलब कि इन ये जो दिए गए हैं नंबर्स, इनमें से हमने ओड को फाइंड आउट करना है, असंगत अलग करना है। तो जैसे कि हमारे पास दिया गया है sixteen, twenty five, thirty six, seventy two, one forty four, one ninety six, two twenty five. तो देखने से ही पता लग जा रहा है कि ये सभी स्क्वायर में दिए गए हैं। जैसे कि 16 आ गया 4 का स्क्वायर, 25 आ गया 5 का स्क्वायर, 36 आ गया 6 का स्क्वायर, 72 किसी का भी स्क्वायर नहीं होता है, 144 12 का स्क्वायर, 196 14 का स्क्वायर और 225 15 का स्क्वायर। तो हमें देखने से पता लग रहा है कि 72 किसी भी नंबर का स्क्वायर नहीं है, तो इसका आंसर बी सही होगा, 72।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक आदमी अपने बेटे से चौबीस साल बड़ा है, दो साल में उसकी उम्र अपने बेटे की उम्र से दुगनी हो जाएगी, बेटे की उम्र बताए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझना है। जैसे कि क्वेश्चन में लिखा है कि एक आदमी अपने बेटे से चौबीस साल बड़ा है, तो एक आदमी अपने बेटे से, तो उसके बेटे की उम्र हम मान लेते हैं एक्स है, तो वो कितने साल बड़ा है, चौबीस प्लस एक्स, चौबीस प्लस एक्स साल बड़ा है, क्योंकि उसके बेटे की अगर उम्र एक्स है वर्तमान में तो वो अपने बेटे से चौबीस साल बड़ा होगा, लेकिन दो साल बाद, अब ये क्या बोला है, दो साल बाद, तो दो साल बाद उसके बेटे की उम्र हो जाएगी x plus two, x plus two हो जाएगी दो साल के बाद, और उसके पिता की उम्र कितनी हो जाएगी, twenty four plus x plus two, मतलब कि एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स हो जाएगी उसके पिता की उम्र, उसके फादर की उम्र दो साल के बाद। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि दो साल में उसकी उम्र अपने बेटे की उम्र से दुगनी हो जाएगी। किसकी उम्र, उसकी उम्र मतलब कि किसकी उम्र, फादर की उम्र। फादर की उम्र कितनी है दो साल के बाद, एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स, ये कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी दुगनी। दुगनी किससे, उसके बेटे से, तो एक्स प्लस टू। इस तरह से हम इसको सोल्व कर लेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास x plus twenty six, two x plus four. फिर जब हम x को इक्वल्स टू से दूसरे साइड लेके जाएंगे तो ये हमारा x रह जाएगा, टू एक्स माइनस एक्स हो जाएगा तो x बच जाएगा, और ट्वेंटी सिक्स और ये प्लस फोर में है, इक्वल टू के दूसरी तरफ जाने से माइनस फोर हो जाएगा तो ट्वेंटी टू। तो हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछा है कि बेटे की उम्र बताओ, तो बेटे की उम्र वर्तमान तो x ही थी, तो x कितनी है ट्वेंटी टू, तो इससे ऑप्शन डी सही हो जाएगा ट्वेंटी टू। अगला क्वेश्चन देखते हैं अब, इंद्र किला नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? इंद्र किला नेशनल पार्क कुल्लू जिले में है, तो इसका ऑप्शन ए सही होगा, इंद्र किला नेशनल पार्क कुल्लू में है और इसकी स्थापना दो हज़ार दस में हुई थी। दो हज़ार दस में इसकी स्थापना हुई थी, दो हज़ार दस में इसको नेशनल पार्क बनाया गया था। तो हिमाचल प्रदेश में पांच नेशनल पार्क है, जैसे कि great Himalayan national park, Indra Kila national park, Kheer Ganga national park, Pin valley national park, Simbalbara national park. जो सबसे बड़ा हिमाचल प्रदेश में नेशनल पार्क है उसका नाम है great Himalayan national park, great Himalayan national park. और सबसे छोटा हिमाचल प्रदेश में सिंबलबाड़ा नेशनल पार्क है, तो ये भी आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश से होकर जम्मू कश्मीर में बहती है? तो हिमाचल प्रदेश से होकर जम्मू कश्मीर में बहने वाली नदियाँ दो नदियाँ हैं, एक का नाम रावी है, दूसरे का नाम चिनाब है। और ऑप्शन में हमारे पास झेलम, ब्यास, सतलुज और चिनाब दी गई है। तो इस तरह से चिनाब इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चिनाब नदी की बात की जाए तो चिनाब नदी भारत के हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले के टांडी नामक स्थान में चंद्रा और बागा नदियों के संगम से बनती है और इसे चंद्रभागा के नाम से भी जाना जाता है। ये सभी को पता है कि ये सिंधु नदी की एक सहायक नदी है और ये बुजिंद के पास पांगी में प्रवेश करती है। मतलब कि ये चंबा में बुजिंद के पास से होकर प्रवेश करती है और चंबा से ये संसारी नाला में कश्मीर की बॉर्डर वैली में प्रवेश करती है। संसारी नाला से ये कश्मीर में प्रवेश करती है, कश्मीर की बॉर्डर वैली में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जीएसटी मीन। तो जीएसटी की फुल फॉर्म होती है गुड एंड सर्विस टैक्स। तो इसका ऑप्शन सी सही होगा। जीएसटी से हमने और कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स याद रखने हैं, जैसे कि जीएसटी सबसे पहले फ्रांस ने इम्प्लीमेंट की थी। फ्रांस ने इसको सबसे पहले इम्प्लीमेंट किया था और इंडिया में 2017 में इसको इम्प्लीमेंट किया गया। इंडिया में कब? 2017 में। तो ये भी आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिमाचल प्रदेश में कौन से ज़िले में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व है? तो इसका ऑप्शन डी सही होगा, हमीरपुर। हमीरपुर ज़िले में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व है। अगर आपसे पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व, तो आंसर हमारा हमीरपुर होगा। और अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, तो उसका आंसर कांगड़ा होगा। और सबसे कम घनत्व, जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? लाहौल स्पीति। तो ये भी आपने याद रखना है। अब हम इंग्लिश सेक्शन को देखेंगे। फॉरेस्ट गार्ड में इंग्लिश से टेन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हिंदी से भी दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैथमेटिक्स से भी दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूछे जाते हैं साइंस सेक्शन, सबसे अधिक साइंस सेक्शन से पूछे जाते हैं ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। और दस और दस क्वेश्चन हिमाचल प्रदेश जियोग्राफी से और दस क्वेश्चन इन्वायरमेंट साइंस से पूछे जाते हैं। यह इलेवन क्वेश्चन है, change the gender of colt. तो कोल्ट घोड़े के बच्चे को कोल्ट कहा जाता है, तो इसका आंसर होगा फिली, ऑप्शन डी सही होगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, I saw a dash of lion in the forest. तो इसका ऑप्शन सी सही होगा, I saw a pride of lion in the forest. तो इसका ऑप्शन सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, replace than in the sentence he did nothing else than weep. तो हमने then को चेंज करना है, किससे हमने then को रिप्लेस करना है। इसका आंसर हो जाएगा but, he did nothing else but weep. अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following sentence is correct. तो ऑप्शन है the cattles are grazing, the cattles is grazing, the cattle are grazing, the cattle is grazing. तो सबसे पहले कैटल जो होता है, कैटल में एस नहीं लगता है, तो जहाँ जहाँ भी एस है वो हमारे ऑप्शन गलत हो जाएंगे। Cattles are grazing, cattles is grazing, A और बी ऑप्शन हमारे रॉन्ग हो गए। अब कैटल एक कलेक्टिव नाउन है और तो कलेक्टिव नाउन के साथ हमेशा ही प्लूरल नाउन आएगा, तो इससे हमारा इज तो गलत हो जाएगा, तो ये ऑप्शन डी भी गलत हो जाएगा, तो आर सही होगा, the cattle are grazing, option C सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following narration is correct. He say I am working hard. तो जैसे फर्स्ट ऑप्शन है he says that I was working, I was तो आएगा नहीं, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। He says that he was working hard, was तो यहाँ आएगा नहीं। He says that I am working hard, ये भी नहीं आएगा, तो हमारा आंसर सी सही हो जाएगा, he says that he is working hard. अगला क्वेश्चन है adjective of play is, play का एडजेक्टिव होता है प्लेफुल। अगला क्वेश्चन है find the correctly spelled word, तो इसका आंसर हो जाएगा बुटीक। तो इसकी स्पेलिंग होती है B O U Q U E T, इसको प्रोनाउंस करते हैं बुटीक और इसकी स्पेलिंग ये होती है, तो ये हमारा आंसर बी राइट हो जाएगा। The antonym of bold is, तो बोल्ड होता क्या है? बोल्ड होता है निडर, साहसी। तो एंटोनियम इसका ऑपोजिट क्या होगा? इसका ऑपोजिट होगा टिमिड, डरपोक, या फिर डरपोक बोल सकते हैं, कायर बोल सकते हैं। तो इसका ऑपोजिट ये हो जाएगा एंटोनियम बोल्ड का टिमिड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the synonym of evil is, evil होता क्या है? इविल जैसे कि दुष्ट, या फिर हम बोल सकते हैं बैड बोल सकते हैं, कुछ भी इस तरह से। तो सिनोनियम मतलब कि पर्यायवाची, तो पर्यायवाची इसका बैड हो जाएगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फाइंड द एडवर्ब। एडवर्ब क्या होता है? क्रिया विशेषण। क्रिया की क्या विशेषता है, तो इसमें हमने फाइंड आउट करना है। तो जैसे कि the story is well written, तो इसमें वेल क्रिया विशेषण है, वेल is a adverb, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
अब हम हिंदी के क्वेश्चंस को देखेंगे। तो ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, वृक्ष के पत्ते गिरते हैं वाक्य में कौन सा कारक है? तो जब भी अलग होने की बात आएगी या तो जुदाई की बात आएगी तो हमेशा आपने याद रखना है इसका ऑप्शन हमेशा ही अपादान कारक ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। नील कमल में समास है, नील कमल में समास है कर्मधारय, इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, घोड़ा तेज दौड़ता है, इसमें तेज क्या है? इसमें तेज क्रिया विशेषण है। तो घोड़ा तेज दौड़ता है, इसमें क्रिया विशेषण एडवर्ब है, इसमें तेज, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नीना और रीना साथ साथ गई में अतत्य छांटिए, तो इसमें अतत्य होगा और, ऑप्शन ए सही हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है, जो कभी ना मरे, जो कभी ना मरे के लिए एक शब्द, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा अमर। जो कभी ना मरे उसको अमर कहते हैं, तो इससे इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। रचना की दृष्टि से वाक्य के भेद, तो रचना की दृष्टि से वाक्य के तीन भेद होते हैं, सरल वाक्य, मिश्रित वाक्य और संयुक्त वाक्य। से इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा तीन। हिंदी भाषा के कितने रूप है? हिंदी भाषा के दो रूप है, लिखित और बोलकर, तो इस तरह से इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अलंकार शब्द का कौन सा सही पर्यायवाची शब्द है? पर्यायवाची से हमारा मतलब है सिनोनियम, तो अलंकार होता है जैसे कि गहने, आभूषण, तो इस तरह से इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संधि के अंतर्गत पनघट शब्द की संधि के सही रूप का चयन करें, तो पनघट की संधि विच्छेद होगा पानी प्लस घाट, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नृत्य शब्द है। हिंदी और संस्कृत दोनों में ही हम एक ही शब्द का यूज़ करते हैं, वो है नृत्य, तो इस तरह से इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा तत्सम, तो नृत्य शब्द एक तत्सम शब्द है। अब हम मैथ के क्वेश्चंस को देखेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, उस छड़ की लंबाई ज्ञात करो जो एक घनीय बर्तन, तो घनीय बर्तन किस तरह से होता है? घन होता है दो वर्ग से मिलकर बना होता है घन।
इस तरह से। तो ऐसे दिया गया है और जिसकी भुजा दस सेंटीमीटर है, घन की भुजा दी गई है हमारे पास दस सेंटीमीटर लंबी है। कोई भी घन होगा जिसकी भुजा, जिसकी लंबाई भी दस सेंटीमीटर होगी, चौड़ाई भी दस सेंटीमीटर होगी और ऊंचाई भी दस सेंटीमीटर लंबी होगी, में पूरी तरह से समा सके। कोई भी छड़, कोई भी रोड कितनी समा सकती है एक घन में। तो इस तरह से कोई भी घन मैंने आपको बता दिया, इस तरह से कोई भी घन होगा जिसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई सभी इक्वल्स होगी, तो उसमें वो विकर्ण में ही पूरी तरह से समा सकती है। विकर्ण में सबसे लंबे तक वो समा सकती है। तो इस तरह से विकर्ण क्या होता है घन का? घन का विकर्ण होता है अंडर थ्री ए। तो अंडर थ्री ए घन का विकर्ण होता है, ये आपने याद रखना है। थ्री आ गया और ए क्या होगा? ए हमारे पास होगी भुजा और भुजा हमारे पास दी गई है दस। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा ten under three, option D इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी वर्ग का विकर्ण फोर हंड्रेड टू सेंटीमीटर है तो वर्ग क्या होता है? वर्ग होता है जिसकी सभी साइड इक्वल होती है, जिसकी लंबाई चौड़ाई इक्वल्स होती है। जैसे कि ये एक साइड भी ये होगी, दूसरी भी ये होगी, तीसरी भी ये, चौथी भी ये। उसका विकर्ण, विकर्ण होता है वर्ग का ये, ये दिया गया है हमारे पास फोर हंड्रेड टू और जो वर्ग होता है उसके विकर्ण का फार्मूला होता है under two A. Under two A वर्ग के विकर्ण का फार्मूला होता है। ये हमारे पास दिया गया है four hundred two, four hundred two दिया गया है। इससे हम क्या निकाल सकते हैं? इससे हम वर्ग की भुजा निकाल सकते हैं। तो वर्ग की भुजा हम इससे निकाल सकते हैं। अंडर टू से अंडर टू कैंसिल, ए हमारे पास आ गया फोर। अब हमारे पास ए आ गया है, हमारे पास साइड आ गई है, तो हम इसका क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग के क्षेत्रफल का फार्मूला होता है ए स्क्वायर या फिर भुजा गुणा भुजा। तो भुजा गुणा भुजा से हमारा चार गुणा चार is equals to sixteen centimetre square. तो इस तरह से हमारा आंसर बी सही हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा आंसर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो संख्याएँ एलसीएम और एचसीएफ हमारे पास दिया गया है 180 एंड 6। यदि एक संख्या 30 है, यदि एक संख्या 30 है तो दूसरी संख्या क्या होगी? तो इसके लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है first number into second number is equals to H C F into L C M. अब हमारे पास इनमें से क्या क्या दिया गया है? हमारे पास फर्स्ट नंबर दिया गया है, यदि एक संख्या 30 है, एक संख्या हमारे पास 30 दी गई है, और हमारे पास दूसरी संख्या क्या होगी, दूसरी संख्या हमने निकालनी है और हमारे पास क्या दिया गया है, एच सी एफ हमारे पास सिक्स दिया गया है और हमारे पास एल सी एम वन एट्टी दिया गया है। इससे हम सेकंड नंबर निकाल सकते हैं। तो जैसे कि सेकंड नंबर ये आ गया तीस, ये मल्टीप्लाई में है, इक्वल टू के दूसरे साइड जाने पर ये डिवाइड में हो जाएगा। तो इस तरह से ये आ जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल, थ्री सिक्स जा एट और सिक्स इंटू सिक्स हमारे पास थर्टी सिक्स आ जाएगा। तो सेकंड नंबर हमारे पास थर्टी सिक्स आ जाएगा। तो इस तरह से हमारा आंसर थर्टी सिक्स हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा आंसर थर्टी सिक्स आ जाएगा। हमने फार्मूला याद रखना है, first number second number is equals to H C F into L C M. Note कर सकते हैं आप इसको, इम्पॉर्टेंट फार्मूला है। अगला क्वेश्चन है, बिंदु minus three minus four one minus two के जोड़ने वाला रेखाखंड। तो जैसे कोई भी दो बिंदु हैं उनको जोड़ने वाला रेखाखंड हमारे पास आ जाएगा लाइन सेगमेंट ए बी, बिंदु माइनस थ्री माइनस फोर को और सेकंड वन माइनस टू को को रेखाखंड बाय एक्सिस। तो बाय एक्सिस में हमारा एक्स क्या होता है, जीरो होता है और बाय हमारा कोई भी वैल्यू होगी। बाय एक्सिस में किस अनुपात में विभाजित करता है, तो कौन से अनुपात में वो विभाजित करेगा वो हमने फाइंड आउट करना है। हमने m और n का अनुपात निकालना है, तो हम m और n को मान लेते हैं लैम्डा और वन। ये हमने m और n को मान लिया और ये हमारा कोई भी c पॉइंट उसको ये विभाजित कर रहा है जीरो और a में। अब जीरो क्या लिया हमने, जीरो क्यों लिया, क्योंकि बाई एक्सिस में x हमारा जीरो होगा तो हमने x को जीरो मान लिया, y को हमने a मान लिया, b कुछ भी मान सकते हो आप। तो इस तरह से ये पॉइंट आ गए। तो इसके लिए हमारे पास फार्मूला होता है, जैसे अब हम हमारे पास जब m और n दिया हो तो हम इन पॉइंट को कैसे निकालते हैं, ये जो c पॉइंट है इसको निकालते हैं हम, जैसे कि m into x one, m into x two, ये होता है एक्स टू, ये हमारे पास बाई टू, ये हमारे पास एक्स वन, ये हमारे पास बाई वन। तो हम कैसे निकालते हैं, m into x two plus n into x one upon m plus n. इस तरह से हमारा x भी आ जाएगा। फिर बाई निकालने के लिए हम क्या करते हैं, m into y two plus n into y one upon m plus n. तो इस तरह से हम इस पॉइंट को निकाल लेते हैं। लेकिन हमारे पास ये पॉइंट दिया गया है, जैसे कि हमारे पास x दिया गया है जीरो, तो x तो हमारे पास जीरो दिया गया है। तो अब हम इसको लगाएंगे, तो ये हमने मान लिया कोई भी लैम्डा और वन है, तो lambda into x two, lambda into x two के हमारे पास वन है, तो lambda into x two one है प्लस N into X one, N क्या हमारे पास वन है, इंटू एक्स वन कितना है माइनस थ्री है, upon M plus N lambda plus one, तो लैम्डा इंटू वन हमारे पास आ जाएगा लैम्डा, और ये हमारे पास वन इंटू माइनस थ्री हमारे पास माइनस थ्री आ जाएगा upon lambda plus one is equals to zero. तो इस तरह से जब ये lambda plus one equal to के दूसरे साइड जाएगा तो ये जीरो से मल्टीप्लाई होने पर जीरो हो जाएगा। किसी को भी हम जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं वो हमारा जीरो ही आता है। तो इस तरह से लैम्डा माइनस थ्री हमारे पास बच जाएगा और इस तरह से हमारी वैल्यू लैम्डा की आ जाएगी थ्री। तो लैम्डा की थ्री आ गई तो हमने इसको थ्री मान लिया, इस तरह से ये हमारा वन आ गया। तो हमारे किस अनुपात में विभाजित करेंगे वो थ्री अनुपात वन में, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि मीन 75 दिया गया है, मीडियन 60 दिया गया है तो मोड क्या होगा? तो इसके लिए हमारे पास फार्मूला होता है mode is equals to three median three median minus two mean. ये हमारा इसके लिए फार्मूला होता है। तो हमारे पास मोड को हम हिंदी में बोलते हैं बहुलक, मोड को हम बोलते हैं बहुलक, मीडियन को हम बोलते हैं माध्यक और मीन को हम बोलते हैं माध्य। तो इस तरह से मोड, अब मोड हमारे पास हमने क्या फाइंड आउट करना है, मोड फाइंड आउट करना है और हमारे पास मीडियन दिया गया है सिक्सटी, मीडियन हमारे पास सिक्सटी दिया गया है और मीन हमारे पास सेवेंटी फाइव दिया गया है। तो इस तरह से three into sixty one eighty आ जाएगा और two into seventy five one fifty आ जाएगा। तो इस तरह से हमारा बहुलक आ जाएगा थर्टी, ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा, थर्टी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि वृत्त और वर्ग का परिमाप समान है तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा? तो वृत्त का परिमाप कितना होता है टू पाई आर. ये अगर इक्वल है किसके, वर्ग के परिमाप से, तो इसमें से हम आर निकाल लेंगे, आर को हम अलग कर लेंगे और उसके बाद हम फिर वृत्त का क्षेत्रफल को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो जब हम आर को एक साइड रखते हैं तो ये हो जाएगा four A upon two pi. अब हमारे पास अब हमारे पास वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है, एरिया ऑफ सर्कल, वो होता है वो होता है pi r square, pi r square होता है। और आर स्क्वेयर, आर स्क्वेयर हमारे पास आर कितना निकाला हमने, four A upon two pi, तो four A upon two pi का होल स्क्वेयर। जब हम इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा फोर्टीन अपॉन इलेवन का ए स्क्वेयर, ये हमारा आ गया पाई आर स्क्वेयर. अब हमसे पूछा गया है इनके क्षेत्रफलों का अनुपात, जैसे कि हम देख रहे हैं pi are square Is equals to fourteen upon eleven का ए स्क्वेयर। तो पाई आर स्क्वेयर तो हमारे पास होता है वृत्त का क्षेत्रफल, और जब हम ए स्क्वेयर को इक्वल टू के दूसरे साइड लेके जाएंगे तो ये अपॉन में आ जाएगा, pi r square upon a का square is equals to fourteen upon eleven. Pi r square हमारा होता है वृत्त का क्षेत्रफल, ए स्क्वेयर हमारा होता है वर्ग का क्षेत्रफल। एंड हमसे पूछा भी इतना ही है कि इनके क्षेत्रफलों का अनुपात कितना होगा, तो ये ही हमारा रेशो है पाई आर स्क्वेयर अनुपात ए स्क्वेयर। तो ये कितना है हमारे पास फोर्टीन अपॉन इलेवन। तो इस तरह से हमारा आंसर आ जाएगा फोर्टीन अपॉन इलेवन, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। थर्टी सेवन क्वेश्चन देखते हैं। जैसे कि क्वेश्चन दिया गया है four minus four into five plus five. तो हमेशा याद रखना है इस तरह के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हमें बोडमास रूल को ध्यान में रखकर सोल्व करना होता है। और बोडमास रूल के अंतर्गत सबसे पहले हमें ब्रैकेट पार्ट को सोल्व करना है, उसके बाद ऑफ वाले पार्ट को, फिर डिवीज़न को, फिर मल्टीप्लिकेशन को, एडिशन को और सबसे लास्ट में सब्ट्रैक्शन को सोल्व करना होता है। और इस क्वेश्चन में हमें मल्टीप्लाई, एडिशन और सब्ट्रैक्शन ही दिया गया है। तो सबसे पहले हम एडिशन, सबसे पहले हम मल्टीप्लाई के पार्ट को सोल्व करेंगे। फोर इंटू फाइव हमारे पास ट्वेंटी आ जाएगा, four minus twenty plus five. उसके बाद ये प्लस फोर में है, ये हमारे पास प्लस फाइव में है, तो एडिशन पार्ट को सोल्व करेंगे प्लस नाइन माइनस ट्वेंटी। जब हम इसको सोल्व करेंगे प्लस नाइन माइनस ट्वेंटी तो हमारा आंसर आ जाएगा माइनस इलेवन। क्यों हमारा इलेवन के बाद नेगेटिव साइन आया? क्योंकि जो हमारे पास बड़ा नंबर है उसके साथ नेगेटिव साइन है, तो इस वजह से आंसर नेगेटिव में आया माइनस इलेवन। तो हमारा आंसर सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार ट्वेल्व का square plus dash is equals to thirteen का स्क्वायर। तो हमेशा आपने याद रखना है पाइथागोरस प्रमेय ओनली राइट एंगल ट्राइंगल में यूज़ होती है। राइट एंगल ट्राइंगल में एक एंगल नब्बे डिग्री का होता है, तो ये भी आपने याद रखना है। जैसे कि हम मान लेते हैं ये ए है, ये बी है, ये सी है। अब हमारे पास क्या होता है, इस वाले पार्ट को हम बोलते हैं हाइपोटेन्यूज, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं कर्ण, और इसको हम बोलते हैं परपेंडिकुलर, हिंदी में बोलते हैं लंब, और इसको आधार बेस बोलते हैं। तो पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार कर्ण का स्क्वायर इज इक्वल्स टू आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। तो इस तरह से होता है। तो हमारे पास क्वेश्चन में दिया गया है जैसे इक्वल टू के दूसरे साइड तो ये हमारे पास कर्ण का स्क्वायर होगा। तो कर्ण का स्क्वायर हमारे पास थर्टीन का स्क्वायर दिया गया है, आधार का स्क्वायर हमसे पूछा गया है एक्स स्क्वायर जैसे या फिर आधार या फिर लंब कुछ भी आ जाएगा, और ये हमारे पास लंब जैसे ट्वेल्व का स्क्वायर दिया गया है। तो जब हम इसको सोल्व करेंगे तो थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन आ जाएगा, x square as it is, और ट्वेल्व का स्क्वायर हमारे पास वन फोर्टी फोर आ जाएगा। और जब वन फोर्टी फोर को हम दूसरी साइड लेके जाएंगे इक्वल टू के, तो ये माइनस हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन से, और one sixty nine minus one forty four होता है ट्वेंटी फाइव। तो एक्स स्क्वायर हमारे पास ट्वेंटी फोर आ जाएगा, तो एक्स स्क्वायर हमारे पास फाइव का स्क्वायर आ जाएगा। तो इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा फाइव का स्क्वायर, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। अब हम थर्टी नाइन क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। तो ये क्वेश्चन है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का। तो हमेशा आपने याद रखना है जब भी इस तरह की कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन दी गई हो तो आपने क्या करना है, जैसे ये हमारे पास दी गया two x square minus x plus one by eight, तो इसको हमने इक्वल टू जीरो मान लेना है। उसके बाद ये हमने इसके रूट निकालने हैं। तो जैसे ये हमारे पास फ्रैक्शन में दिया गया है ये वन बाई एट, तो इसको हम सबसे पहले इसको हम सोल्व कर लेंगे। तो इसको सोल्व करने के बाद हमारा आ जाएगा जैसे कि एट हमारा एलसीएम आ जाएगा, सिक्सटीन एक्स स्क्वायर आ जाएगा, एट एक्स आ जाएगा, plus one is equals to zero. अब ये हमारा जो ये एट है ये इक्वल टू के इस साइड जाके ये हमारे पास जीरो से मल्टीप्लाई होने के बाद जीरो हो जाएगा और हमारे पास बच जाएगा फिर equation sixteen x square minus eight x plus one. अब ये जो कांस्टेंट पार्ट होता है, जैसे ये हमारे पास प्लस में दिया हो तो हमारे पास दोनों ही रूट, और ये हमारे पास ये जो ये पार्ट है माइनस में दिया हो और ये पार्ट हमारे पास प्लस में दिया हो, तो दोनों ही रूट हमारे पास पॉजिटिव और पॉजिटिव निकलते हैं, प्लस वाले ही आते हैं। उसके बाद जब हम क्या करते हैं, ये जैसे हमारे पास इस पार्ट को हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास सिक्सटीन आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, सिक्सटीन को हम दो भागों में विभाजित करेंगे, ऐसे उसके टुकड़े करेंगे जिसको मल्टीप्लाई करने पर सिक्सटीन आए और एडिशन या सब्ट्रैक्ट करने पर एट आए। तो इस तरह से जब हम फोर और फोर को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास सिक्सटीन आते हैं और इसको एडिशन करने पर एट आते हैं। अब जब हमारे पास आ गया फोर और फोर, तो हम क्या करेंगे, ये जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, ये जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है इसको हम अपॉन पे लिखेंगे, जैसे four upon sixteen, four upon sixteen. तो इस तरह से हमारे पास रूट आ गए one by four, one by four. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन सोल्व करेंगे। जैसे हमारे पास ठीक है one minus tan square forty five degree upon one plus tan square forty five degree. तो इसके लिए हमें टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू पता होनी चाहिए। तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू होती है वन, तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू होती है वन। तो वन जैसे हमारे पास ठीक है टेन स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर आ जाएगा वन माइनस वन का square upon one plus one का स्क्वायर। तो वन माइनस वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन होता है, तो वन माइनस वन और one plus one, one minus one zero और वन प्लस वन टू। तो हमेशा आपने याद रखना है जैसे जीरो अपॉन कुछ भी हो, one two three four anything कुछ भी जैसे इन्फिनिटी तक, तो वो हमेशा ही जीरो ही आएगा। तो इस तरह से हमारा आंसर सी राइट हो जाएगा। तो इस तरह से आज हमने मैथ, हिंदी और इंग्लिश को सॉल्व किया, इंग्लिश को डिस्कस किया। अब हम नेक्स्ट पार्ट में साइंस सेक्शन को डिस्कस करेंगे। फिर देन हम फॉरेस्ट गार्ड 2013 के पेपर को सॉल्व करेंगे और 2016 के पेपर को डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।